Hi guys, welcome to my educational channel. सबसे पहले तो आपको चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि आपको सारे वीडियो सबसे पहले मिल सकते हैं। अब इस चैनल में हम ये वीडियो में 135 का एंगल कंस्ट्रक्ट करेंगे। अब ये कंस्ट्रक्शन के लिए हमको सिर्फ कंपास यूज करना है और उसके साथ में स्केल एंड पेंसिल, इसमें कोई भी प्रोट्रैक्टर का यूज नहीं है। तो चलिए सीखते हैं कैसे हमको ड्रॉ करना है 135। सबसे पहले तो हमने एक रे ड्रॉ किया है। ये ड्रॉ, रे ड्रॉ करने के लिए हमने पेंसिल और स्केल यूज किया। जहां पर ओरिजिन है वो ओरिजिन को नाम दिया बी और ये रे का नाम हो गया रे बीसी। बी को सेंटर पकड़ के हमने ये कंपास के अंदर कोई भी डिस्टेंस लिया है। बी एज द सेंटर आपको एक सेमी सर्कल ड्रॉ करना है। अगर आप ये सेमी सर्कल ड्रॉ करते हैं, सेमी सर्कल ड्रॉ करने के बाद ये सेमी सर्कल ने अपने रे को एक जगह पर, जैसे आपने एक सेमी सर्कल ड्रॉ किया, ये रे को एक मिल गया पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। यही पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन और यही डिस्टेंस से हमने ये सेमी सर्कल को और एक बार सेमी सर्कल को एक इंटरसेक्शन हो गया, एक आर्क दिया और एक आर्क अगर हम देते हैं तो ये पहले आर्क से हमको मिलता है 60, दूसरे आर्क से हमको मिलता है 120। और ये डिस्टेंस को अगर थोड़ा इंक्रीज किया हमने तो यहाँ पर ये मिलता है हमको ऊपर अगर हमने आर्क्स ड्रॉ किए, ये आर्क्स जहां पर भी बाइसेक्ट होते हैं, ये आर्क्स जहां पर इंटरसेक्ट होते हैं, ये इंटरसेक्शन का पॉइंट हो गया 90 डिग्री के लिए। तो बस यहाँ पर एक रे ड्रॉ करो। अगर ये ड्रॉ, रे ड्रॉ किया हमने तो ये हो गया अपना 90 डिग्री। नीचे की जो लाइन है उसको एक्सटेंड कर दो। अगर ये एंगल 90 डिग्री है मतलब this side is also 90 degree. अब ये 90 डिग्री को हम अगर बाइसेक्ट करते हैं, come on let's see how to bisect. Bisect करने के लिए ये कंपास के अंदर कोई भी डिस्टेंस लीजिए। ये ऊपर एक जगह पर कट किया, दूसरी जगह पर कट किया, ये जो दो कट किए, दो आर्क्स दिए, वो आर्क को इंटरसेक्शन को आप सेंटर पकड़ो, increase the distance in the compass. ये कंपास के अंदर थोड़ा डिस्टेंस इंक्रीज करो। इंक्रीज करने के बाद आपको बीच में दो आर्क देने, ये रे और आर्क का इंटरसेक्शन और ये रे और आर्क का इंटरसेक्शन, उनको सेंटर पकड़ के हमने आर्क निकाले। जहां पर आर्क का इंटरसेक्शन हो गया है, ये point of intersection you have to just join to the origin. जब हमने इसको ओरिजिन को ज्वाइन किया है, तो अगर ये 90 को बाइसेक्ट करता है, 90 के हाफ हाफ करता है, तो ये होता है 45 और ये होता है 45। नाउ दिस 90 प्लस 45, ये तो होता है 135। सो दिस ये हो गया अपना 135। अगर मैंने इसको पॉइंट ए लिखा है तो हो गया अपना angle A B C is equals to 135 degree. आपको वापस से एक प्रोट्रैक्टर यूज करके इसको टैली करो कि आपका आंसर इज इट राइट और नॉट। जो नीचे की रे है जीरो को कोइंसाइड होता है और जो हमने रे ड्रॉ किया है वो 130 के बाद की छोटी लाइन मतलब 135। So it means this answer is 100% correct. Thank you.